जय श्री कृष्णा दोस्तों, B.S sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आठ भाग्यशाली राशियों का राशिफल बताने जा रहे हैं, जिनको 2025 तक बहुत ही श्रेष्ठ लाभ मिलने के योग बनेंगे।
2024 से।
दोस्तों 30 साल के बाद शनिदेव अपनी ही राशि कुंभ में, जो कि उनकी
मूल त्रिकोण की राशि में प्रवेश कर चुके हैं और उसके बाद 30 जून को वक्री होने जा रहे हैं। 30 जून से लेकर 14 नवंबर तक वक्री रहेंगे, उसके बाद मार्गी होंगे और देवगुरु बृहस्पति भी राशि परिवर्तन कर चुके हैं, जिसके कारण इन राशियों को बेहद ही लाभ मिलने के योग बन रहे हैं। शनि और गुरु की युति से इन आठ भाग्यशाली राशियों को निश्चित ही धन लाभ होगा, संतान सुख की प्राप्ति होगी और बहुत अधिक चांस है कि इनको पुत्र की प्राप्ति भी हो सकती है।
दोस्तों, शनिदेव को देखिए ग्रह मंडल में महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त है। इनको देखिए भाग्य का विधाता कहा जाता है, न्याय के देवता कहलाते हैं। शनिदेव जब शुभ फल प्रदान करते हैं तो उस जातक को रंग से राजा होने से कोई नहीं रोक सकता। आपको बहुत ही श्रेष्ठ धन लाभ के योग बनेंगे। नौकरी व्यापार में आपको बहुत अच्छा प्रॉफिट देखने को मिलेगा और देवगुरु बृहस्पति को संतान का, विद्या का, वैवाहिक जीवन का कारक माना गया है। इससे आपको अपने वैवाहिक जीवन में सुख मिलेगा, संतान सुख के बहुत अच्छे योग बनेंगे। दोस्तों, उन आठ भाग्यशाली राशियों की जानकारी देने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, बगल में बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे मेरे आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, इन आठ भाग्यशाली राशियों को 2025 तक बहुत ही श्रेष्ठ धन लाभ होगा और बहुत अच्छे संतान सुख के योग बन रहे हैं।
2024 से।
जो भी जातक संतान के लिए प्रयास कर रहे हैं तो इनमें अवश्य ही प्रयास करें, आपको निश्चित ही मन वांछित संतान सुख के योग बन रहे हैं। इन भाग्यशाली राशियों में सबसे पहले जो राशि है वो है मेष राशि। मेष राशि के जातकों को बहुत ही श्रेष्ठ धन लाभ के योग बनेंगे। इनकम में आपको मतलब प्रॉफिट होगा, नौकरी व्यापार में, वैवाहिक जीवन में आपको सुख प्राप्त होगा, साथ ही संतान सुख के भी बहुत अच्छे योग बन रहे हैं। दूसरी जो भाग्यशाली राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि में देखिए शनि की ढैया समाप्त होगी। इससे पहले जो आपकी रुकावटें चल रही थी, नुकसान चल रहा था, भाग्य का आपको पूरा सहयोग नहीं मिल पा रहा था, तो अब आपको भाग्य का पूरा पूरा सहयोग मिलेगा। आपको बहुत ही श्रेष्ठ लाभ देखने को मिलेगा। नौकरी में, व्यापार में तरक्की होगी, साथ ही संतान सुख के बहुत अच्छे और प्रबल योग बने हुए हैं। दोस्तों, तीसरी जो भाग्यशाली राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के जातकों के लिए शनिदेव देखिए सतनाम का राजयोग बनाने जा रहे हैं, जिसके कारण आपकी डेली इनकम में मतलब प्रॉफिट होगा। अगर आप अपना कोई भी मतलब कार्य करते हैं तो उसमें भी बहुत अच्छा आपको प्रॉफिट देखने को मिलेगा और साथ ही शादी की भी बहुत अच्छे योग बने हैं और वैवाहिक जीवन में सुख मिलने के बहुत अच्छे योग बने हैं, कोई गुड न्यूज़ मिलने के भी बहुत अच्छे योग बने हैं, यानी आपको संतान सुख के बहुत ही प्रबल योग बने हुए हैं। दोस्तों, चौथी जो भाग्यशाली राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि में देखिए पंचम भाव में कोण में होने से धन लाभ के बहुत अच्छे योग बनेंगे, कोई गुड न्यूज़ आपको मिल सकती है, संतान की तरफ से आपको बहुत अच्छे योग बने हुए हैं और पढ़ाई के क्षेत्र में भी जो जातक प्रयास कर रहे हैं तो उनको बहुत अच्छे योग बने हुए हैं। दोस्तों, तुला राशि के जातकों के लिए संतान सुख के साथ साथ धन लाभ के बहुत अच्छे योग बने हुए हैं। पांचवी जो भाग्यशाली राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के जातकों के लिए भी देखिए फोर्थ हाउस में राजयोग बना हुआ है, विदेश से और प्रॉपर्टी में आपको लाभ मिलने के बहुत अच्छे योग बने हुए हैं और संतान सुख के भी बहुत ही प्रबल योग बने हुए हैं। दोस्तों, छठी जो भाग्यशाली राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के जातकों को देखिए शनि की साढ़े साती समाप्त हो जाएगी और घर परिवार में, व्यापार में या शारीरिक तौर पर आपको जो कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा था उससे आपको छुटकारा मिलेगा। आपको बहुत ही मतलब अच्छे धन लाभ के योग बनेंगे, सेविंग कर पाएंगे और साथ ही संतान सुख के भी बहुत अच्छे और प्रबल योग बने हुए हैं। दोस्तों, सातवीं जो भाग्यशाली राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के जातकों में देखिए अंतिम चरण में शनिदेव आपको अत्यधिक लाभ कराएंगे, यानी आपको बहुत अच्छा फायदा देखने को मिलेगा। संतान सुख के भी बहुत अच्छे योग बने हुए हैं और आपको नौकरी व्यापार में भी आपको लाभ देखने को मिलने वाला है। दोस्तों, आठवीं और आखिरी जो भाग्यशाली राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के जातकों के लिए भी शनिदेव देखिए सतनाम का राजयोग बनाने जा रहे हैं, जिसके कारण अगर आप अपना कोई कार्य करते हैं या लोहे से संबंधित कोई कार्य कर रहे हैं तो उसमें आपको बहुत अच्छा प्रॉफिट देखने को मिलेगा, बहुत अच्छा लाभ मिलेगा और देवगुरु बृहस्पति के कारण आपको बहुत ही प्रबल संतान सुख के योग बने हुए हैं। दोस्तों, ये आठ भाग्यशाली राशियां ऐसी हैं से लेकर 2025 तक बहुत ही श्रेष्ठ धन लाभ के साथ साथ संतान सुख के योग बने हुए हैं।
2024 से।
दोस्तों, शनिदेव और गुरु के कारण आपको बहुत ही अच्छा फायदा देखने को मिलेगा और जो भी जातक देखिए संतान सुख के लिए मतलब इच्छुक हैं तो इनमें आप जरूर मतलब कंसीव करें, आपको निश्चित ही मन, मन वांछित संतान सुख के योग बनेंगे। दोस्तों, अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक शेयर जरूर करें। आप सभी को।